Hello friends, welcome to our channel. आज हम आपके लिए एक नई इंग्लिश स्टोरी लेकर आए हैं जिसको हम प्रॉपर रीड करने वाले हैं और इसके हर एक सेंटेंस को प्रॉपर हिंदी में ट्रांसलेट करने वाले हैं। तो आज की हमारे इस इंग्लिश स्टोरी का टाइटल है the bell arounds the cat's neck, यानी कि बिल्ली के गले में घंटी। तो चलिए शुरू करते हैं। वंस अपॉन अ टाइम, एक समय की बात है, there was a big grocery store in the heart of the city. Grocery store मतलब कि किराने की दुकान सिटी के बीचों बीच थी, हार्ट ऑफ द सिटी यानी कि सिटी के बीचों बीच थी। The store was flourishing but the only problem the shopkeeper faced was there were plenty of mice. Plenty मतलब कि बहुत सारे, माइस यानी कि चूहे, रिसाइडिंग इन्हें रहते थे इन द स्टोर यानी कि स्टोर में रहते थे। फ्लरिशिंग का मतलब होता है कि उत्कृष्ट, यानी कि दुकान तो बहुत अच्छी थी लेकिन वहाँ पे एक प्रॉब्लम ये थी कि वहाँ पे कई सारे चूहे रहते थे। They use to bite into every pile of the stock bags. Pile का मतलब होता है ढेर, ऑफ द स्टॉक बैग्स यानी कि ढेर, यानी कि बैग के ढेर को kept there in the shop, यानी कि वो जो बैग्स के जो ढेर थे उनको कुतरते थे जो शॉप में रखे थे। डेज आफ्टर डेज यानी कि दिन गुजरे, दिन ब दिन, they wasted many food products they were brought by the shopkeeper to sell like of bread, biscuit and fruits, यानी कि दे वेस्टेड मेनी फ्रूट्स यानी कि बहुत सारे फ्रूट्स को वेस्ट करने लगे। और शॉपकीपर टू सेल, जो शॉपकीपर जो बेचने बेचता था, जैसे ब्रेड हो गए, बिस्किट हो गए, फ्रूट्स हो गए, इस प्रकार के। नेक्स्ट देखते हैं। The shopkeeper grew worried by the loss caused by the mice. The shopkeeper था यानी कि ग्रू वरीड यानी कि वो मतलब कि चिंतित हो गया by the loss caused by the mice, यानी कि जो चूहों के कारण उसका जो लॉस हो रहा था उसके कारण वो चिंतित हो गया। He finally decided to bring in a cat and leave it in the shop to keep check on the trouble maker. He finally यानी कि उसने फाइनली डिसाइड करा कि वो एक uh, बिल्ली लेके आएगा और जो उसे लीव इट यानी कि छोड़ देगा इन द शॉप यानी कि शॉप में छोड़ देगा, to keep check on the trouble maker. Trouble maker यानी कि जो परेशान करने वाले होते हैं, ट्रबल मेकर माइस यानी कि जो परेशान करने वाले चूहे, उनको उन पर नज़र रखना है, कीप चेक यानी कि उन पर नज़र रखने के लिए। वेरी नेक्स्ट डे, अगले दिन, the shopkeeper brought a fat cat यानी कि अगले दिन वो एक फैट कैट को लेकर आता है इनटू इस ग्रोसरी, उसकी दुकान में लेकर आता है, grocery store, and set her free यानी कि उसको फ्री छोड़ देता है वहाँ पर। She started chasing the mice, वो उनको चूहों को भगाने लगती है। फिर वो जो कैट है वो, she had very pleasant time hunting down. Pleasant time मतलब क्या होता है, आनंदमय समय। She had very pleasant time, उसका आनंदमय समय होता है हंटिंग डाउन यानी कि जब शिकार करती है द माइस यानी कि जब चूहों का वो शिकार करती है तो उसका वो एक आनंदमय समय होता है। एंड ईट देम रेगुलरली, और वो उन्हें रोज़ ईट करती थी, यानी खाती थी उन्हें रोज़। The the cat grew bigger and bigger जो कैट थी भाई उनको खा के वो और बड़ी होती गई बिगर एंड बिगर होती गई। And the shopkeeper to become happy shopkeeper है भाई वो तो खुश हो गया एक हिसाब से, क्योंकि भाई उसका तो काम ही हो गया उसका। With his decision by bringing the cat जो उसने, जो कैट थी वो लेकर आया था उसकी शॉप में तो उससे क्या है वो खुश हो गया उसके, क्योंकि उससे उसका जो चूहों की परेशानी थी वो तो दूर हो गई उससे। एंड वाई नॉट क्यों ना उसके दूर? It saved him from a lot of damage that was caused by the mice यानी कि उसके बहुत सारे जो डैमेज सामान होता था उसको वो उससे बचाती थी। स्लोली एंड स्टेडली स्लोली मतलब कि धीरे धीरे स्टेडली यानी कि लगातार the population of the mice in the grocery store started fall down यानी कि जो भले जो बिल्ली है तो भाई तो उनको खाने लगती है तो इससे क्या पॉपुलेशन चूहों की पॉपुलेशन होता है वो धीरे धीरे कम होने लगती है ग्रोसरी स्टोर यानी कि जो किराने की दुकान है वहाँ से। The mice become more and more concern with their dipping population जो चूहे थे भाई वो बहुत ज़्यादा चिंतित हो गए थे क्योंकि उनकी जो पॉपुलेशन थी वो डिपिंग यानी कि घट रही थी। As their concern grew more and more यानी कि उनकी जो चिंता है वो और ज़्यादा बढ़ी and they final decided to call a council meeting council का मतलब होता है एक समिति, उन्हें एक समिति बुलाने का जो डिस्कस किया, उन्हें फैसला किया। एंड डिस्कस देयर प्रॉब्लम ताकि वो अपनी प्रॉब्लम मतलब डिस्कस कर सकते हैं, कर सकें। Each mouse suggested his idea but all ideas were rejected सभी माउस ने अपना एक अपना एक एक सजेशन दिया है इस idea but all ideas were rejected यानी कि सब आइडियाज़ क्या है रिजेक्ट कर दिए गए। As they were not practical यानी कि जो आइडियाज़ थे वो प्रैक्टिकल नहीं थे तो इसलिए क्या है रिजेक्ट कर दिए। एट लास्ट यानी कि आखिर में a young mouse suggested to tie bell around the cats यानी कि एक जो यंग माउस था उसने सजेस्ट किया कि क्यों ना बिल्ली के गले में घंटी बांधी जाए। When she was fast asleep यानी कि जब वो गहरी नींद में सोई फास्ट यानी घोड़े मतलब कि एक हिसाब से गहरी नींद में सोती है ना, उस समय उसको बांधी जाए। So that when she would move when she would move the bell shall ring and warn यानी कि जब वो मूव करेगी, यानी कि जब भी जो वो मूव करेगी या आवाज़ आएगी तो वो उसके गले में जो बिल्ली घंटे रहेगी वो हमें वार्न कर देंगे, यानी कि हमें अलर्ट कर देगी। ताकि हम so they will they will run to safety यानी कि उस डेंजर से हम बच सकें, उस खतरे के उस खतरे से बच सकें, ताकि हम सेफ्टी वहाँ से सेफ्टी ली, यानी कि सेफ्टी के साथ वहाँ से हम निकल जाएँ। Every everybody approved the idea मतलब कि सभी उस आइडिया को मतलब कि अप्रूव्ड कर देते हैं, मंजूरी देते हैं, यानी कि सहमति दे देते हैं। But the question was who will bell the cat यानी कि क्वेश्चन ये बनता है लास्ट में कि भाई बिल्ली के गले में आखिर घंटी बांधेगा कौन? All the mice looked at each other सभी जो माइस थे यानी कि चूहे तो वो एक दूसरे को देखते हैं। Despair and the meeting got over आखिरकार जो मीटिंग थी वो ओवर हो जाती है।